इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं जुलाई मुन्त 2018 का मासिक फल दर्शकों जुलाई मा का आरम मीन लगन और मकर राशी में हो रहा है इस राशी के लगन के श्वामी जो है ब्रिश्पती है जो कि लगन से अस्तम घर में बिचरन करेंगे और वक्र है कहने के आपको लगेगा कि जो प्रतिबा है जो प्रतिबा आपके अंदर है जो क्वाल्टी आपके अंदर है उसके साथ थूड़ा सा अन्याय हो रहा है ये रहेगा क्योंकि ब्रिश्पती वक्र है आपके कुंग्लिका में बट कोई नहीं आप कर्म करेंगे तो निश्यत है कि उसमें आपको आने वाले समय में इसका लाब जरूर देखने को मिलेगा दूसरा इंफेक्ट अगर मैं देखता हूँ कि जो महा लगन कुंग्लिका जो बनी है उसके जो लगन से लाब घर में चंद्रमा बैठे हुए है बट अकेले नहीं है वहाँ पर मंगल और केतु भी यूती बनाए उनके साथ बैठे हुए है तो मतलब जो आप अथा प्रियास क कर रहे थे वहां से जो है मुझे लगता कि लाब की जो मात्र है वो कम ही रहेगी जैसे आप अभी देखने को आपको मिल रहा था क्योंकि अधिक लाब नहीं मिल पाता है तो निसीत है कि आप यहाँ पर कर्म करते रहे हैं तीसरा फैक्ट में देखता हूँ कि पंचम भाव जो हमारा मास कुंडिका का है उसमें शुक्र बुद्ध और राहु विराजबान है तो पाच्वा घर जो हमारे कुंडिका में माना गया है प्रेम संबंध हो गया आपका सिक्षा का हो गया आपका शंतान का हो गया तो इन छेत्रों में खास करके राहु के विराजबान होने से और शुक्र के शात्यूति करने से बुद्ध के शात्यूति करने से थोड़ासा संतान संबंदी चिंताएं बढ़ा सकता है आपका प्रेम शंबंदों में चिंताएं दे सकता है आपका थोड़ासा जो एंट्रेस एक्जाम हो या नए कई आप नए प्रविश प्रिक्षाओं में आप जाना चारें तो थोड़ा सा चिंताओ वाला आपके लिए योग भी बना रहा है दूसरा शुक भाव में जो है सूर्य गोचर कर रहा है यह सबसे अच्छी बात है कि सूर्य ग्रहों का राजा है और निश्यत अगर वो शुक भाव में गिजल कर तो पूरी कोशिस करे तो निश्यत तक कि जो पूरा आकलन आया है कि शनी अगर वक्र होंगे और कर्म भाव में चल रहे होंगे तो आपका यह समझ लेना से कि थोड़ा सा बड़े प्रोजेक्ट आपको मिलने वाले हैं थोड़ा कठिन प्रोजेक्ट मिलने वाले हैं और आपको अधिक समय देना पड़ेगा अधिक मेनत करनी पड़ेगी तो आपका जो महिना है वो काफी अच्छा निकल जाएगा रही बात 83 फल की तो उस पर बात करेंगे ही लेकिन इससे पहले एक नजर डालते हैं जुलाई मा में होने वाले जोत्रसी घट्ड़ा कर्मो यानि गरहों के चाल में होने वाले बदलाओं के बारे में दर्शकों सुर्या मिथुन राशी में चल रहे हैं जो कि 15 जुलाई तक मिथुन राशी में ही रहेंगे तर पशाच 16 जुलाई से लेकर 15 अगस तक सुर्या चंद्रमा के राशी कर्क में रहेंगे हाला कि कर्क राशी में राहु भी विराजमान हैं जिस कारण गर्ण दोश भी बनेगा बुद्ध भी 25 जोन से करक राशी में गोचर करने लगेंगे जो कि यहाँ पर 1 सेप्टमबर जैसे ही करक राशी में आएंगे तो बुद्ध आती हो तो बनेगा ही लेकिन राहु की मोजुद्ध की में यहाँ थोड़ा सा गर्ण दोश लाने वाला रह सकता है मंगल की मंगल करह की बात करें तो मंगल सत्य जोन को अपनी उच राशी में ही वक्र हो रहे हैं यह परिवड़तन नहीं करेंगे वक्र होंगे यानि मंगल की चाल उल्टी सुरू हो जाएगी मंगल की चाल से काफी राशियों के हाल बजलने वाले हैं गोचर में और मासिक कुंडले का में काफी बदलाव आने को देखने को मिलेगा आपको मंगल का वक्री होने का प्रभाव राशियों फर 28 अगर्स तक पढ़ने वाला है मंगल का वक्र होने से आपकी राशिय में क्या प्रभाव आने वाला है किस प्रकार का प्रभाव बढ़ने वाला है तो आप जो है हमारे वीडियो के साथ डिस्क्रिप्शन पे दियेगे लिंक को क्लिक करें तो निश्यते आप जानकारी ले पाएंगे तीसरा परिवर्तन शुक्र ग्रह का परिवर्तन होगा जो की 5 जुलाई को सिंग रासी में गोचर करेंगे और यहां वा 31 जुलाई तक गोचर करता रहेगा निश्यते है कि उसका भी फल हमारी राश्यों में अलग अलग रहेगा वो भी आप जानकारी जरूर ले पाएंगे और चोथा परिवर्तन गुरु ग्रह यानि की ब्रिश्पती तुना रासी में वक्र होकर गोचर कर रहे है लेकिन अच्छी बात है कि 10 जुलाई को ब्रिश्पती की चाल पुना बदल जाएगी और वा सीदे यानि मारगी हो जाएंगे सनी ग्रह की बात करें तो शनी जो है धनुरासी में वक्र रहेंगे और निरंतर 6 सब्टमबर तक इसी रासी में वक्र बने रहेंगे लिंक को किलिक कर अपनी रासी के बार में जानकारी ले सकते है कर दो दो कर दो कर दो दो जजए इस नगल में